Hello guys welcome back to my channel आप देख रहे हैं श्री ब्रहग वर्बल्स मेरा नाम है निकल बारकव दोस्तों कैसे आप लोग आप लोग सब लोग ठीक है ऐसा ही सब लोग अच्छे से रहें खोश रहें यही मेरी भवान से दुआ है दोस्तों आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि मेरे चैनल आप लोगों की वैसे और आप लोग का इसमें बहुत ब्रोल है दोस्तों आपको कोई भी प्रोबल्म है कोई भी चीज के बारे में आपको पूछना है कैसा भी आपको प्रोब्म है छत्रव लोकि मैं बैठा हूं आप लोगों को डाउट के लिए करने के लिए जितनी वी आपके डाउट्स है उन सभी को क्लियर करने के लिए मैं यहां हूं और आप लोग का सपोर्ट दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है दोस्तों उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सपोर्ट के लिए इन्क्रीमेंट आता है या मेरे इनक्रीमेंट ऐता है तो मैसे अच्छा-इपकर सा मोटिवेशन बन्लता है और मैं हमेशा मोटिवेड़तर हíll थ कि दरते रहते हैं और मैसे क्लासिकल मेडिसन चल रहा है छो लोग नहीं जानते है यानि ऐसा नहीं है कि बहुत से लोग इन चीजों में जानते हैं Classical Medicines में तो मैं उसी चीज को आप लोगों के सामने लाता हूँ और पुरानी से पुरानी जो चोबी medicines होती है पुरानी से पुरानी जो भी बीमारियां होती है उन सभी को खत्म करने में classical medicines काफी अच्छा काम करती है तो दोस्तों आज का block focus है व्रद दंड चून की उपर व्रद यानि भुड़ापा और दंड यानि भुड़ापे को दंड देना यानि व्रद दंड चून यानि एक काया कल्प होता है यानि अगर आप 60 अबब है या 70 अबब है उस चून का अगर आप लेते हैं तो व्रद दवस्ता में जितने भी आपके मेद दोश होते हैं या व्रद दस्ता में आपको जो भी problems होती हैं यानि old age में अगर आपके cells recover नहीं हो पा रहें अच्छे से चाए आपको diabetes हो चाए BP हो आपका recovery जल्दी नहीं हो रहा है उस चीश को help करता है ये recover करने में जिसका नाम है व्रद दंड चून व्रद दंड चून ये थोड़ा complicated नाम लेने में वैसे से संधी विच्छित करते हैं तो व्रद दंड चून होता है यानि व्रद अवस्था को अच्छे से survive करने में ये आपकी help करता है तो व्रद चून चून के बारे में आज हम जानेंगे दोस्तों इसके घड़क के बारे में जानेंगे इसमें क्या क्या डलता है किस प्रकार से बिनाया जाता है ये भी मैं आपको ब्लॉक्स बताऊंगा दोस्तों तो उसके लिए आप लोगों को एक comment करना पड़ेगा जितने जादा comments उसके साब से मैं व्लॉक्स तयार करूंगा आप लोगों को बताऊंगा किसी चीज को बताते कैसे हैं जितने भी classical compositions है क्योंकि मेरे पास जितनी भी old books हैं दोस्तों उसमें अच्छे से detail में जानकारी दिये और वही detail के जानकारी में आप लोगों को provide करवानी कोशिश करता हूं तो आप मेरे blocks जितने भी हैं उनको detail में देखिए end तक देखिए तो आपको अच्छे समझ में आएगा तो आज हम जाने के इसके गटक के बारे में इसके उप्योग के बारे में यह इसको कभी भी ले सकते हैं old age में अगर लेंगे तो आपको काफी अच्छे result में लेंगे इसको लेना condition यह है कि यह आप 50 ले सकते हैं आप 50 जो लोग होते हैं यानि 50 साल से उपर की जिनकी उमर है उन्हें अगर आप देंगे उनका जो भी रोग है और सभी रोगों को खत्म करन उपयोग मेंने बता दिया है आपको तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि इसके घटक क्या है इसके contents क्या है किन चीजों से यह बनाया जाता है तो दोस्तों इसमें सबसे पहरे डलता है सफेद मूसली सफेद मूसली के बारे में दोस्तों सभी जानते हैं बहुती फेमस अथेंटिक एपलोग भोलता है यह नहीं कहा जाता इसलिए मैंने इसका व्लोग बना चुका हूं सफेद मूसली का तो आप इसको जरूर देखिएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपको दे दूंगा असली और नकली सफेद मूसली की पहचान का तो इसमें सफेद मूस यानि जड़का इसकिन सेमल की जड़का इसकिन लेना है वो डलता है फिर डलता है गिलो सत्व फिर डलता है आमला कौचबीज डलता है मिशिरी डलता है और फिर एंड में डलता है गोखरू अब गोखरू भी दोस्तों दो प्रकार का आता है गोखरू जो आप नाम सुनते ह तो ये इसमें भी दो प्रकार के आते हैं, एक छोटा गोकुरू और एक बड़ा गोकुरू, गोकुरू जो छोटा होता है वो यूरिन संबंदित, यानि आपके पेशाम संबंदित जितनी बीमारियां होती है, आपकी किड्ने के लिए साथ के आप ये अच्छा है, तो ये गो सफेद मुस्ली आप जानते हैं, ये डलता है, फिर डलता है सेमल की जड़ की चाल, या सेमल की जड़ भी मिल जाए तो कोई प्रोप्रोल्म हुहाई, आप वो भी डाल सकते हैं, गिलो सत्व डलता है, यानि गिलो का सत्व, आमला डलता है, कौँच बीच, मिश्री और बड़ा गोकुरू यानि छोटा मैंसे आपको बड़ा गोकुरू लेना वो डलता है इन सभी घटकों को मिलाके वरद्दर्ण चूण कर निर्मान किया जाता है यानि वरद्चर्ण चूण को बनाया जाता है इसको बनाने का प्रोसेस अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको दूदsche को आप लेजें सिंपल दूद के साथ से लेना है और जो लोग लेक्टोस इंटॉर्रेटत है यानि दूध करिके नहीं पचे यानि नहीं लेख है neighborhood दूध को पानी कंछते हैं तो थैसके जाया से यानि में लेखया बहुत है तो दूद्ध , नचूण कि good things come in small quantity अच्छी चीजे जो हैं वो कम मातरा में आती हैं तो आप उसको अगर अपने शारी में छोड़ी छोड़ी मातरा में देंगे तो आपको काफी अच्छे स्वास्त लाब होंगे आपकी जो भी cells है आपकी जो recovery है अगर नहीं हो पा रही है तो इस चून से इस classical convention से आरविदिका की उसमें आपको help करेगा आपको diabetes हो, blood pressure हो कोई अन बिमारी हो इससे कोई लेना देना नहीं है आप इसको BHC consume करिए किसी भी sidefers को सोचे हुए तो आप इसको consume करेंगे दूट से दुरड़ायम खाने के बाद अब रद्धवस्ता में आपकी जो भी problems है आपको problem है पेट से है गुठनों मदर्द हो नसो का problem हो या कोई भी XYZ problem हो आप इसको BHC ले सकते है तो दोस्तों यह छोटा आप सा vlog I hope आप लोगों को पसंद आया हो कोई भी queries हो कोई भी इस product के बारे में आप भी जानना हो by chance अगर market में नहीं मिलता है तो आप मेरे से purchase कर सकते हैं बेह चक description में number है So that's all for today guys I hope you guys like this video Please subscribe to my channel Share much as can with your family friends तब तक के लिए बाए